नमस्कार मित्रों, हरिओम, जय श्री कृष्णा। मित्रों, कोरोना का प्रकोप अपने चरम पर है और पूरे देश भर में व्याप्त है, परंतु आप लोगों को कोरोना से डरने की कोई ज़रूरत नहीं। कोरोना को करुणा से निपटाइए और अपने साथ साथ पड़ोसियों को भी बचाइए। इससे बिल्कुल मत घबराइए, बस ये कुछ उपाय अपनाइए। जी हाँ मित्रों, इससे आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। देखिए, जान लीजिए कोरोना क्या है, एक नॉर्मल फ्लू की तरह है। मित्रों, जैसे कि ये बीमारी चीन से आई है और जिन व्यक्तियों को इस बीमारी ने दबोचा है, पकड़ा है, उनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता जो है बहुत कम थी, जबकि ये एक नॉर्मल फ्लू की ही तरह है। हाँ, अब ऐसे व्यक्ति जिनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता कम है, संभवतः वे प्रभावित हैं, विदेशों में उनकी डेथ भी हुई है, विदेशों का खान पान, रहन सहन सब कुछ अलग है और हमारी भारतीय संस्कृति में देखा जाए तो इन सब का एक नियम है। तो खैर, हम ज़्यादा डीप में नहीं जाते हैं, बस बहुत ही कम शब्दों में आपको बताना चाह रही हूँ। हमारे यहाँ कहा गया है यथा पिंडे तथा ब्रह्मांडे, अर्थात कि इस पिंड में ही संपूर्ण ब्रह्मांड है। ये पिंड यानी कि शरीर, ये जो है ब्रह्मांड का ही एक सैंपल है। ये जो कुछ ब्रह्मांड में है उसी का एक अंश है ये शरीर। तो बीमारी या रोग जो है कोरोना का कहाँ से आया है? ब्रह्मांड से ही आया है। और हमारा जो पिंड यानी कि शरीर है वो ब्रह्मांड का अंश है। तो ब्रह्मांड से रोग आया है, रोग हमें ब्रह्मांड दे रहा है और रोग से निपटने की शक्ति भी ब्रह्मांड में मौजूद है। अब चूंकि हम ब्रह्मांड का एक अंश है, सैंपल है, तो हमारे अंदर ही रोगों से निपटने की शक्ति है। अब सवाल ये उठता है कि ये बात कितने लोग जानते हैं, अर्थात कि मेरे ख्याल से आधे से ज़्यादा भारतीय तो ये बात जानते ही हैं, विदेशों को यदि छोड़ दिया जाए तो। देखिए, आज फिर वापस हमारी भारतीय संस्कृति में ही लोग आ रहे हैं। आज हमारी भारतीय संस्कृति की ही जीत हो रही है। कैसे? देखिए, जिनके जीवन में सद्गुरु हैं, योग है, प्राणायाम है, जप है, तप है, भक्ति है, उन लोगों को कोरोना का बिल्कुल भय नहीं है। परंतु ऐसे लोग जो इनसे वंचित हैं, उनके लिए ये चिंतनीय विषय है और उन्हीं को देखते हुए हमारे लिए भी ये विषय चिंतनीय हो गया है। एक तो हमें उनकी रक्षा करनी है, दूसरा रोग को फैलने भी नहीं देना है कि और दूसरा कोई प्रभावित हो। तो हमारा सभी साधक भाई बहनों का या अन्य जो भी कहीं ना कहीं किसी ना किसी सदगुरु से जुड़े हुए हैं या और जो दीक्षित हैं, जिनके धार्मिक कार्यक्रम चल रहे हैं, तो उनका हम सब का ये कर्तव्य हो जाता है कि हम सभी लोगों को इस रोग से मुक्त करने के उपाय बताएं, ताकि उनका और उनके साथ साथ दूसरे भी जीवों का कल्याण हो सके। तो देखिए मित्रों, जिनके जीवन में सद्गुरु हैं, उनके सद्गुरु उन्हें उनसे निपटने के उपाय भी बता देते हैं, रोग से निपटने के उपाय बता देते हैं, अपने शिष्यों के चारों ओर एक सुरक्षा कवच बना देते हैं। जो रोग और बीमारी है वो शिष्यों से कुछ मीटर, किलोमीटर उनकी भक्ति के अनुसार उनसे दूरी बनाए रखती है। किन्हीं कारणोंवश दुर्भाग्य से यदि बीमारी आ भी जाती है तो वो उसी क्षण चली जाती है, या नहीं भी जाती है तो साधक अपनी दृढ़ इच्छा शक्ति और भक्ति से उसे नष्ट कर देता है। और ये तो हुई अध्यात्म से जुड़ी हुई बात और स्वास्थ्य की बात और भारतीय संस्कृति की बात। लेकिन जो आम लोग हैं उन्हें इससे कैसे बचना है ये मैं आपको बता रही हूँ। सबसे पहले तो प्रत्येक व्यक्ति योग से अपना योग कर लीजिए, अर्थात अपने आप को योग से जोड़ लीजिए। उसे पांच प्राणायाम प्रतिदिन रोज करने ही करने चाहिए। भस्त्रिका, कपालभाति, अनुलोम विलोम, भ्रामरी। या कुछ मरीज हैं पेट के, श्वास के, या जो भी भस्त्रिका कपालभाति नहीं कर सकते हैं, उन्हें अनुलोम विलोम तो रोज अपनी दिनचर्या में शामिल करना ही है। अनुलोम विलोम को किसी भी कीमत पे नहीं छोड़ना है। देखिए, जैसा कि बताया गया है, ये जो बीमारी है हृदय को प्रभावित करती है, यानी कि फेफड़ों को जाम कर देती है, श्वास लेने में तकलीफ होती है। और अनुलोम विलोम जो है वह हमारे श्वासों को न केवल शुद्ध करता है, बल्कि जो भी हिस्सा रोगों से प्रभावित है हमारी बॉडी का, शरीर का, उसे स्वस्थ भी करता है। श्वास का अंदर जाना और बाहर आना, ब्रह्मांड से, प्रकृति से हम श्वास अंदर ले रहे हैं और अंदर से श्वास बाहर छोड़ रहे हैं।
ये जो क्रिया है सहज सोअहम वाली, ओंकार वाली या श्वास लेने वाली, जैसा भी आप मान लीजिए, जितनी गहरी हमारी सांसें होंगी, हम अपनी सांसों को जितनी देर तक अंदर रोक के रखेंगे, बाहर रोक के रखेंगे, ये जो क्रिया है यही हमें स्वस्थ करेगी। ये प्राणवायु है, ये हमें प्राण देती है। और अगर हमने श्वास लेने का, श्वास छोड़ने का तरीका सीख लिया तो समझिए कि हमारी जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है वो कई गुना बढ़ जाएगी और कोरोना से बड़ी बड़ी बीमारी भी हमारे नज़दीक नहीं फटकेगी। जी हाँ मित्रों, ये सत्य है। दूसरी बात, जिन लोगों की रोग प्रतिरोधक शक्ति कम है, कमज़ोर है, उन्हें प्रतिदिन अपने दिनचर्या में गोचरण अर्क का सेवन करना है। गोचरण अर्क पूज्य श्री बापूजी के किसी भी दुकान में मिल जाएगी, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है। मैं दिखा रही हूँ आप लोगों को। इसका प्रतिदिन सेवन करना है। आपकी इससे रोग प्रतिरोधक शक्ति तो बढ़ेगी ही बढ़ेगी, साथ में अन्य बीमारियों से भी बचाव होगा। दूसरा, आपको ओंकार का गुंजन करना है। ओंकार का गुंजन नहीं करना है तो होठों से पहले दो तीन मिनट ओंकार जपिए, उसके बाद में आप कंठ से दो तीन मिनट ओंकार जपिए, फिर हृदय में आ जाइए और हृदय से दो तीन मिनट ओंकार जपिए। संभव हो तो आप नाभि से भी ओंकार जप कर सकते हैं। इसके साथ ही आपको जब प्राणायाम करना है तो गाय के गोबर के कंडे, उस पर कपूर जलाना है। कपूर से जो वायरल इन्फेक्शन है वो नष्ट होता है, खत्म हो जाता है, वातावरण शुद्ध पवित्र हो जाता है जहाँ जहाँ इसका धुआं जाएगा, कपूर का और कंडों का। या बापूजी के आश्रम के जो भी दुकानें हैं वहाँ पर गोचंदन अगरबत्ती है, गूगल अगरबत्ती है, गाय के कंडे भी छोटे छोटे साइज में, इनके पैकेट्स भी अवेलेबल हैं, आप इसे खरीद सकते हैं। गौचंदन अगरबत्ती को भी आप प्रतिदिन जलाइए। बाहर की बाजार की केमिकल वाली अगरबत्तियों को ना ही जलाएं तो बेहतर है, अपने स्वास्थ्य के दृष्टिगत।
आप जो धूप प्रयुक्त कर रहे हैं बाहर की, उस धूप को छोड़ दीजिए और गौचंदन धूप जलाना शुरू कीजिए। गौचंदन धूप में गाय के गोबर, गाय का घी और दूसरी औषधियाँ मिक्स हैं। इसके बाद आपको खाना खाने से पहले, खाना खाने के बाद, जैसे कि हमारी भारतीय संस्कृति में है, आपको बार बार हाथ धोते रहना है। कोई भी काम करें तो आप हाथ धोएं, हाथ धोना अपनी आदत में शामिल कर लीजिए। आपको दोनों टाइम स्नान करना है, स्वच्छता बनाए रखनी है, कचरा बिल्कुल भी नहीं करना है। आपको किसी भी व्यक्ति से पास जाकर बात नहीं करनी है, आप उससे थोड़ी दूरी बना के रखिए। साधक लोग कितनी दूर से बात करते हैं ये शायद आपको नहीं पता है, परंतु सदगुरु ने ये पहले ही सिखा दिया है सभी साधकों को कि एक आम इंसान से साधकों को किस तरह बात करनी है। आज वही स्थिति आ गई है कि आम इंसानों को भी आम इंसान से किस तरह बात करनी है। जी हाँ, दूरी बना के एक मीटर दो मीटर की दूरी पे से बात कीजिए, हाथ मिला के नहीं, हाथ जोड़ के अभिवादन कीजिए। गुनगुना पानी पीजिए भोजन के बाद। गुनगुना पानी संभव नहीं हो कोई बात नहीं, पानी में आप तुलसी के पत्ते मिला लीजिए। प्रतिदिन के पानी में आप तुलसी के पत्ते मिलाइए। प्रतिदिन सुबह उठकर खाली पेट तुलसी का सेवन कीजिए, पाँच से सात पत्ते रोज चबाइए। इसके अलावा नीम के पत्ते चबा सकते हैं या नीम के पत्ते, काली मिर्च, इनको चबा के खा सकते हैं। यदि किसी को ऐसा लगता है कि इन्फेक्शन हो रहा है तो इससे तुरंत वो नष्ट हो जाएगा। तो मित्रों, कोरोना को करुणा से निपटाइए, इससे बिल्कुल भी मत घबराइए। अपने साथ साथ अपने पड़ोसियों को भी बचाइए और बस ये चंद उपाय अपनाइए। हरि ओम।